आज मैं आपको Farm tour दूंगा, लेकिन मेरा फोकस उस सब पे रहेगा जो हम उगाते हैं, ना कि उन पे जिन्हें हम बचाते हैं। तो हमारी खेती कमर्शियल नहीं है और बाकियों से बहुत मायनों में बहुत फर्क है। एक तो हम चीजें सिर्फ अपने लिए नहीं उगाते। अब जैसे हमने अजोला उगा रखा है, ये हम गाय को खिलाते हैं। फिर ये जो केले के वृक्ष हैं, ये भी हम गाय को गर्मियों में काट काट के खिलाते हैं। हाँ, जाहिर सी बात है, ये जो फ्रूट लगा है अगर हमने समय रहते उतार लिया तो हम इसे खाएंगे, और अगर हम लेट हो गए तो बंदर खाएंगे और पक्षी खाएंगे। खैर, अभी मैं जिस एरिया में यहाँ पे खड़ा हूँ ना, ये है हमारा थोड़ा food forest कह लो। यहाँ पे चीजें काफी जंगली उगी हुई हैं और ऐसे कोई स्ट्रक्चर्ड तरीके से हमने नहीं उगा रखी। इनफैक्ट यहाँ पे ऐसी बहुत सी चीजें उग रखी हैं जिसका मुझे इंसानों के लिए या पशुओं के लिए कोई बेनिफिट नहीं पता, पर फिर भी वो हम उगने दे रहे हैं और हम करते रहते हैं चॉप एंड ड्रॉप, यानी कि हम काटते रहते हैं और फिर नीचे गिरते रहते हैं ताकि जो सॉइल में माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है, फंगस है, उनको खाना मिलता रहे और सॉइल फूड वेब जो है थोड़ा स्ट्रॉन्ग होता रहे। एक जो बेनिफिट इस एरिया में है ना, बड़ी सारी चीज़ें खुद ब खुद उगाती हैं जिनकी वजह से खेती नहीं होती, जैसे ये बिच्छू बटी है, इसका सूप बनता है, साग बनता है और ये बहुत ज़्यादा पौष्टिक होती है। फिर मैं आपको एक मशरूम दिखाता हूँ, तो ये सूख गया, हार्वेस्ट नहीं कर सकते। ये है चिकन ऑफ द वुड्स, क्योंकि इसका टेस्ट जो है बिल्कुल चिकन जैसा होता है। अब तो ये बिल्कुल सूख गया है और ये अब अपने आप ही अगले टाइम उगेगा। बाद में आप कहोगे कमेंट्स में तो मैं आपको खड का एक टूर कराऊंगा, यानी कि जो स्ट्रीम है पास में, जो बिल्कुल एक्चुअली में ही वाइल्ड इकोसिस्टम है, जहाँ पे बेर लगे हैं, कैक्टस का फ्रूट लगा है और इंटरेस्टिंग चीजें लगी हैं। बाय the way, ये वो लोग हैं जिन्हें हम बचाते हैं, पर इनसे आज हम नहीं मिलेंगे। आपको पता है जो अमरूद का पत्ता होता है, इसको आप खाओ तो चबाओ एंड मुंह में रखो एंड फिर स्पिट कर दो तो मुंह के छाले बहुत जल्दी खत्म हो जाते हैं एक या दो दिन में। ये एस्ट्रिंजेंट का काम करता है। एनीवे, बोला ले बच्चा, और ले रहा है कोई? आजा कैप्टन। कैप्टन की एक आंख नहीं है, ले कैप्टन आजा बच्चा। देखा आपने, इसका एक आंख ना होने की वजह से विजन इम्पेयर्ड है। ये भी चटोरी हमारी one of the resident rescues. Anyway, तो ये तो हमारा था food forest एरिया। यहीं पे हमने, आपको पता है मेरा वन ऑफ द फेवरेट पेड़ है मोरिंगा, ये लगा हुआ। तो आज सुबह सुबह हमने इसके पत्ते कर लिए हार्वेस्ट। ये इसका पत्ता मैं आपको क्लोजली दिखा देता हूँ। तो इसका हम पाउडर बना के बेचेंगे एंड साथ ही में हमारी हर दाल में हम ये डालते हैं। फिर ये है हमारा खेत, तो अब हम खेत के अंदर चलते हैं। बाय the way, खेत के बिल्कुल सामने हमारी किचन है, तो हमारा फार्म टू किचन डिस्टेंस बहुत कम है। ये पपीते हमारे ही उतरे हैं। मैंने आपको कहा था ना कि फ्रूट कुछ जो पक जाता है हम टाइम पे नहीं उतारते तो खा जाते हैं पशु पक्षी। ये तो किसी तोते ने खा लिया, तो हम इसके बीज बचा लेंगे। ये बाय the way वो है लूफा। मैं किचन में ले ही चलता हूँ आपको, देखते हैं कि क्या क्या फार्म से निकला है। इस समय हमारे बड़े सारे नींबू उतर रहे हैं, सेब तो हमारे नहीं है, और ये मौसमियाँ हमारी है, पपीते हमारे हैं। कुछ शिवानी वो नहीं उतरा था आ, चकुंदर,
चुकंदर अभी नहीं उतरा। शलगम हाँ शलगम उतरा ये रहा।
चकुंदर नहीं सॉरी शलगम। तो मैंने आपको कैक्टस के फ्रूट की बात करी थी ना, वो मैं सुबह ये लाया था। तो ये एक है, ये मैं अपने लिए लाया था, मैं रोज़ सुबह एक खा लेता हूँ तो इसको घर ले आता हूँ। मैं आपको चूल्हा भी दिखा देता हूँ, फिर मैं आपको पक्का फिर फार्म पे लेके जाता हूँ, क्योंकि शलगम शायद वहीं चले गए।
शलगम और बॉक्सर भी उतरा।
बॉकचॉय भी उतरा है तो बॉकचॉय तो स्टीयर फ्राई हो जाएगा। शलगम सब्ज़ी बन रही है।
इसको तो अभी छोटे हैं तो सलाद में मीठे लगते हैं। फिर थोड़े से ज़्यादा आएँगे तब हम सब्ज़ी बनाएँगे।
हाँ। ओ, और ये जो हम बिल्कुल कच्चा पपीता उतारते हैं ना, इसके तो बीज हम बचा ही नहीं सकते। ये तो ये इसका बनेगा पपाया सैलेड। आप गूगल कर सकते हैं हाई पपाया सैलेड की रेसिपी ज़बरदस्त होती है। और ये वो मोरिंगा के पत्ते जो मैंने आपको कहा था कि हमने आज हार्वेस्ट किए हैं, तो ये हर दाल हर चीज़ में हम डालते हैं। संतोष डालते हैं ना हम?
हाँ जी भैया और ये सब्ज़ी बना रहे हैं आज।
अच्छा ये पपाया का सैलेड नहीं बना रहे? ये भी ऐसे ही बनेगी ना जैसे कद्दू बन जाता है। ये हमारे मोरिंगा के पत्ते ये हार्वेस्ट हो रहे हैं, ये सुखाने के लिए।
जी सर।
पूजा आपको याद है ना, जिस भोला की पक्की फ्रेंड। यार मैं ना डिस्ट्रैक्ट हो जाता हूँ बीच बीच में चीज़ों से, फिर उधर चला जाता हूँ। अब मैं आपको खेत लेके चलता हूँ, सॉरी सॉरी। मैं अब आपको दिखाता हूँ खेत में और क्या क्या लगा है। एक्चुअली ये कोने से ही दिखाता हूँ। मैंने आपको कहा था ना कि हमारी खेती बाकियों से बहुत फ़र्क है, तो एक तो हम मिक्स करते हैं चीज़ें, ऐसा नहीं है कि एक ही चीज़ बड़ी सारी लगा दी है। फिर हमारी खेती में बीच बीच में पेड़ लगे हुए हैं और कई पेड़ों का कोई अपेरेंट यूज़ नहीं भी है तो भी हमने लगा रखे हैं। अब जैसे ये है कपूर का पेड़ लगा हुआ है, बीच बीच में पपीते लगे हुए हैं, ये हमने लगा रखे हैं गन्ने, ये लहसुन। तो अब लहसुन में बीच में चुलाई उगी है जैसे, तो ये तो काट के अभी गाय में चली जाएगी, कुत्तों के खाने में चली जाएगी। वैसे हम इस पर राख डाल रहे हैं और जहाँ जहाँ मल्च हो सकती है वहाँ पे हम मल्च कर रहे हैं ताकि घास कम से कम उगे। फिर यहाँ तरह तरह के सिट्रस के पेड़ हैं, नींबू की वैरायटियाँ लगा लो ज़्यादा है क्योंकि खट्टे इतने होते हैं, संतरे की वैरायटी कम है, मीठा कम है। जहाँ पे पानी की दिक्कत है या धूप नहीं आती वहाँ पे हम हल्दी लगा देते हैं कि चलो लैंड का कुछ यूज़ हो जाएगा। फिर आ जाती है बात पानी की, तो वैसे तो पीछे पहाड़ों से पानी पिघल के आता है और उससे हम सिंचाई करते हैं, वो भी मैं आपको थोड़ी देर में दिखाता हूँ। पर हमने ड्रिप सिस्टम लगा रखा है क्योंकि उस पानी को लेकर ना लोगों की बहुत लड़ाई होती है, और ये ड्रिप सिस्टम हमारा सोलर पावर्ड है। अब मैं आपको दूसरी साइड ले जाता हूँ खेत के। दूसरी साइड से पहले देखो मुझे नींबू पाया, लेकिन ये सड़ा हुआ है। नींबू का क्या है, ये कंपोस्ट भी जल्दी नहीं होते, तो सड़े नींबू हम इकट्ठे कर लेते हैं, इसकी बायो एंजाइम बन जाएगी जो आप सफाई के लिए यूज़ कर सकते हो। अब मैं आपको कहता हूँ ना खेत के दूसरी तरफ, तो ये जो किचन के सामने रास्ता है, इसके लेफ्ट साइड कुछ ये लंबे लंबे बेड हैं और बाकी बेड्स फिर राइट साइड पे हैं। अब यहाँ पे आप देखो, अब ये कॉटन हमने लगा रखी है, कोई कमर्शियल नहीं, शौकिया, जैसे हम गोबर के दिए बना के बेचते हैं तो उसमें सुच्ची जो जोत बनानी होती है उसके काम ये आ जाती है, इतनी रुई निकल आती है। मैं आपको हमारे बेड्स के बारे में एक और चीज़ बताता हूँ। हमारे बेड्स जाते हैं नॉर्थ साउथ, यानी कि जो पानी के आने की डायरेक्शन है उसमें, तो इन जो बीच वाले रास्ते हैं इनमें पानी भी चलता है और हम भी चल लेते हैं। फिर ये जो ईस्ट वेस्ट रास्ते हैं ये खेत में घूमने के लिए हैं, मतलब कि भाई यहाँ से वहाँ जाना हो तो। ये लगे अनानास, इसमें कभी अनानास निकलेगा नहीं, पर ये वही है कि भाई जैसे जूस की दुकान से शौकिया जो वो काटते हैं ना, मैं ले आया, गाड़ दिए, ये निकल आए। तो जस्ट एक एक्सपेरिमेंट है, मुझे लगता नहीं इसमें अनानास निकलेगा, काफ़ी साल हो गए, बस पत्ते बड़े होते जा रहे हैं। खैर, ये लगे मोगरे। मोगरे होते हैं आपके जब मूली पक जाती है ना तो जो उसकी फल्ली होती है उसको मोगरा कहते हैं। पर अब वैरायटी आ गई है बीज की, उसमें सिर्फ मोगरा ही निकलता है, नीचे मूली नहीं ही होगी। ये लगी गाजर, तो गाजर तो मतलब नीचे है, अभी तो बनी नहीं। वो लगा मटर, मटर में डंडियां इसलिए लगा रखी हैं ताकि मटर ऊपर चढ़ जाए। अगेन बीच बीच में पपीते के पेड़ लगे हैं और दूसरे फलों के पेड़ लगे हैं। ये लोखाट का है। शहतूत तो हमने बहुत सारे लगाए रखे हैं भाई, इनको काटते रहो, गाय को खिलाते रहो। सर्दियों में क्या है, शहतूत पत्ते झाड़ देते हैं, तो घर के आगे लगाने के लिए बेस्ट है कि भाई सर्दियों में धूप नहीं रोकेगा, गर्मियों में धूप रोक लेगा। ये लगे हमारे शलगम, शलगम छोटू छोटू लगे हैं। और ये लगी हमारी मूली। आ, मटर हम तीन वैरायटी के लगाते हैं। एक तो जो नॉर्मल हरे मटर होते हैं, जो नॉर्मल मटर रहता है ना उसका फूल आता है सफेद। ये स्नो पी है, इसका फूल आता है पर्पल, इसका बीज भी बड़ा सुंदर पर्पल होता है और इसको मोटा होने से पहले ही दाना हम काट लेते हैं। ये स्टीयर फ्राई में डलता है। फिर हमने एक और जो मटर की वैरायटी लगा रखी है, जो कि आगे लगा रखी है शायद, वो वो है जो वो जो छोले कुलचे के साथ सुबह मटर खाते हैं। ये हमारी लगी अरबी, बस ये अब उखाड़ने को तैयार है। इसको हम धीरे धीरे करके उखाड़ के खा लेंगे। कुछ जो है ऑफकोर्स बीज के लिए बचा लेंगे। ये लगी अदरक, ये भी कुछ महीनों में उखड़ जाएगी। एंड अब एक मैं आपको जंगली पौधा दिखाता हूँ, वैजंती माला। वैजंती माला ये वो है जो कृष्ण जी जिसकी माला पहनते हैं, क्योंकि जैसे मैंने तोड़ा ना मोती, तो ये, ये देखो, ये जो पार्ट है और ये पार्ट है, इसके बीच में हम सुई मारेंगे तो इसमें नेचुरली ही छेद है। तो ये नेचर का बना हुआ एक बीड है, मोती है। फिर हाँ, ये आ रहा हमारा पानी, तो बाहर से आया पानी, पहाड़ों से मेल्ट होके बड़ा ठंडा है पानी। और ये हम इस तरह बेडों में लगा देते हैं। ये हमारे लगे आलू। एक खेती में इंपॉर्टेंट बात बताऊं आपको कि ये है पेरेनियल चीजें, जैसे ये हाथी घास है, नेपियर ग्रास, ये हमने परमानेंट लगा रखी है। तो जो चीजें परमानेंट है ना, आप देखना आने वाले दस सालों में उन्हीं का बोलबाला होगा, क्योंकि इनकी जड़ें जाती हैं नीचे तक। तो यानी कि जब सूखा पड़ता है तो ये चीजें झेल जाती हैं। ये जो फसलें होती हैं जो हर साल लगती हैं, इनकी जड़ें तो डेवलप होने का मौका नहीं मिलता है ना, छह महीने की फसल है, तो जब सूखा पड़ेगा ये चीज़ें नहीं चलेंगी और परमानेंट जो भी चीज़ें होंगी वो सही रहेगा। अमेरिका में तो गेहूं की भी परमानेंट एक वैरायटी उन्होंने डेवलप कर ली है। ये लगे हमारे पपीते, बाय the way ये हमारे कुछ बंगलोज हैं, आपने वो वीडियो हमारा देखा होगा, मट्टी और फेविकोल का बंगला। ये हमारा एक बंगलो जो है तीन लाख में तैयार हो गया था। तो ये मिट्टी का बना है और लकड़ी लगी है, बांस लगे हैं, बाथरूम वगैरह की जो इसकी दीवारें हैं वो लाल ईंट की है। ये हमारा और सिट्रस लगा, ये हम उतारेंगे अब सिट्रस। ये देखो ये पेड़ ना सूख गया, इसको खाद लग गई या क्या हुआ, वीर सिंह जी को ज़्यादा आइडिया होगा। तो ये पकने से पहले ही सूखना शुरू हो गए हैं, तो कम से कम इसका हम रस निकाल लेंगे और जो इसका छिलका है ना वो सुखा लेंगे, क्योंकि इनका पाउडर बनता है। एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, देखो जब ज़मीन पे चीज़ें गिरती हैं ना, ये देखो ये है आपका फंगस, फंगस लगी हुई इस पे, ये इसको सड़ाएगा तो ये इसके न्यूट्रिएंट्स रिलीज करेगा। या ये जो मकोड़ा घूम रहा है ये जब मरेगा तो भी इसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स डिके करेंगे, वो न्यूट्रिएंट्स सॉइल में रिलीज करेंगे और जो जड़ें हैं उन न्यूट्रिएंट्स को ही लेगी। तो आपकी सॉइल में न्यूट्रिएंट्स होंगे तो आपके साग सब्जी में न्यूट्रिएंट्स होंगे ना, नहीं तो बस वो फिर दिखने में ही बड़े सारे से हैं, अंदर से तो वो खोखले हैं। यार एक चीज़ जो मैं आपको बेड्स के बारे में बता रहा था, हमारी खेती फर्क है, हमारी खेती है नो टिल, यानी कि जो बेड्स है ना इन पे हम कभी चलते नहीं है, तो सब कुछ ऊपर ही उगता है। तो अगर हम मटर उगा रहे हैं तो भाई हमने छेद किया, दाना लगाया। हम घास उगा रहे हैं तो हमने इस चीज़ को कुरेदा, बीज डाले, मिक्स कर दिए, तो सब कुछ इसी के ऊपर ही होता है। भाई इसी के ऊपर खाद डाल दी, इसी के ऊपर मल्च डाल दी। गुड़ाई इसलिए नहीं करते क्योंकि उससे जो सॉइल का इकोसिस्टम है वो बिल्कुल ख़राब हो जाता है और उसी वजह से ही आज हमारे को इतने सारे केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करने पड़ते हैं। आप लोग कमेंट्स में कहोगे तो उस बारे में मैं एक पूरा अलग video बना दूंगा, छोटा सा, नहीं तो बोरिंग ना हो जाए अभी लोगों के लिए। और अब मैं आपको पीछे वाले ग्रीन हाउस में ले जाता हूँ जहाँ पे हम कुछ चीज़ें उगा रहे हैं कमर्शियली, पर बहुत छोटे स्केल पे, क्योंकि हम क्या चाहते हैं कि किसान को एक मॉडल पता लगे भी क्या चीज़ें उगा के वो पैसे कमा सकता है। यहाँ पे बाय the way हमारा ये जो इकोसिस्टम है, ये मुर्गे इसलिए घूमते रहते हैं यहाँ पे, ये गाय के चिच्चड़ खा जाते हैं। स्कूबी जो है मुर्गों की रक्षा करता है, बिल्ली को नहीं आने देता। यहाँ पे हमने एक कटहल का पेड़ एक लगा रखा है और ये जाला इसलिए कि कोई शरारती गाय बैल इस साइड आ जाए तो भाई ऐसा ना हो कि वो हमारे कटहल के पेड़ को खा जाए। अब चलते हैं ग्रीन हाउस में। तो ग्रीन हाउस में हमारा लगा हुआ है ओरेगनो। तो ये ओरेगनो जो है ना काट काट के सुखा के बेचते हैं। साथ में लगी हुई मिर्ची, तो मिर्ची भी हम सुखा के बेचते हैं। मिर्ची का बीज भी हम पहले बेचते थे, आजकल हमने बंद कर रखा है। फिर बीच बीच में मोरिंगा के पेड़ हैं, तो ये क्या है कि ये सॉइल को भी हेल्दी रखता है। फिर इसको हम काट लेते हैं, काटते हैं तो पेड़ नहीं बनने दे रहे, झाड़ी सी बना रखी है, और ये पत्ते बिक जाते हैं। तो किसानों के लिए देखो सिंपल फूड प्रोसेसिंग जो है ना उसमें सबसे ज्यादा वैल्यू ऐड है। सिंपल फूड प्रोसेसिंग हो गई, आपने चीजों को स्प्राउट कर दिया, जैसे गेहूं को स्प्राउट करके बेचा, वो आटा मॉल्टेड व्हीट फ्लावर अमीर लोग खरीदते हैं, खूब महंगा बिक जाता है, वो बिकता है बीस रुपए किलो, अगर हमारा नॉर्मल तो वो चार गुना बिकेगा। या दूसरी हो गई आपने फर्मेंट कर ली चीजें, जैसे नींबू सस्ता बिकेगा, अचार महंगा बिकेगा। और एक और जो फायदा है फर्मेंटेशन का ये कि अब आप सारा साल बेचो, आपका प्रिजर्व हो गया ना वो, क्योंकि जब सबका नींबू निकला आपने तब नींबू बेचा तो वैसे ही मंडी में भाव नहीं मिलता। जो मेरा फेवरेट मेथड है ना वो है डिहाइड्रेशन। जैसे ये ओरेगनो हमने डिहाइड्रेट कर लिया तो प्रिजर्व तो ये हो ही गया, तो सारा साल मैं इसको बेच सकता हूँ। पर क्योंकि साग सब्जी में सबसे ज्यादा जो वेट होता है वो पानी का होता है, डिहाइड्रेट कर लिया ये हल्का हो गया, हल्का हो गया, अब यानी कि मैं इसको ऑनलाइन बेच सकता हूँ, तो डायरेक्ट टू कंज्यूमर मुझे बिचौलिया नहीं चाहिए। तो ये चीजें हमने बड़े छोटे स्तर पे कर रखी हैं किसानों को एक मॉडल दिखाने के लिए कि भाई ये तरीका है पैसा कमाने का, ये तरीका है कर्जे से बाहर निकलने का। खैर अब ज्यादातर लोग मुझे इसी लिए जानते हैं कि भैया एनिमल रेस्क्यू करते हैं, तो उससे दाएं बाएं बात करता हूँ तो लोगों को थोड़ा लगता है कि हैं भाई तुम एनिमल की बात करो। आप ये बताना कैसा लगा, और किसी स्पेसिफिक चीज के बारे में आपको डिटेल चाहिए होगी तो मैं बताऊंगा। अभी भी मैं बहुत कुछ स्किप कर रहा हूँ। जितना जितना जो जो मुझे दिखता गया उस बारे में मैं बात करता गया। आ, मुझे तो ये करने में मज़ा आया। I hope आपको भी देखने में मज़ा आया होगा। बाय।